Hey guys, this is Preeti, welcome back to my channel. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक 2013 हॉलीवुड mystery thriller के बारे में जिसका नाम है नेवरलेक। ये कहानी स्टार्ट होती है एक टीनेज लड़की के साथ जिसका नाम है जेनी। जेनी का जन्म टस्कनी में हुआ था। उसकी माँ कैथरीन एक इटालियन थी और पिता डॉक्टर जेम्स ब्रुक एक ब्रिटिश। उसके जन्म के तुरंत बाद ही कैथरीन की मौत हो गई और जेनी को भेज दिया गया उसके नानी के पास अमेरिका में। पिछले 16 सालों से वो वहीं पर है। उसकी नानी उसकी परवरिश करती थी, बट रिसेंटली वो भी गुजर गई, तो जेम्स ने उसे घर बुला लिया टस्कनी में। जेम्स एक बेहद अजीब किस्म के इंसान है। पहले वो एक डॉक्टर हुआ करते थे, काफ़ी सक्सेसफुल थे अपने फील्ड में, मगर 20 साल पहले पता नहीं अचानक उन्हें क्या हुआ, उन्होंने अपना प्रोफेशन चेंज कर लिया। डॉक्टर से बन गए एक आर्कियोलॉजिस्ट। टस्कनी में रहकर एक मिस्टीरियस लेक के बारे में रिसर्च करने लगे, the lake of idols. मगर इस सब के बीच अपने बेटी से कांटेक्ट कभी नहीं तोड़ा उन्होंने। रेगुलरली उससे मिलते रहे, उसका ख्याल रखा। इनफैक्ट वो क्या खाती है, क्या पीती है, उसका तबीयत ठीक है या नहीं, इन सारी चीज़ों के बारे में वो बहुत ही ज़्यादा पर्टिकुलर थे। बस इससे पहले जेनी को कभी अपने घर नहीं ले गए। बात कुछ अजीब नहीं है? वो जो भी हो, जेनी को कुछ फर्क नहीं पड़ता। वो तो बहुत खुश है। पहली बार उस शहर को देखने जा रही है वो, जहाँ उसका जन्म हुआ था, जहाँ उसके पेरेंट्स मिले थे, उनकी शादी हुई थी और उसकी माँ की मौत भी। जेम्स उसे बस स्टॉप से रिसीव करते हैं और बाप बेटी मिलकर रवाना होते हैं घर की तरफ। रास्ता काफी सुनसान था, लेकिन अचानक जेनी को रास्ते के बीचों बीच एक छोटा सा लड़का दिखता है। वो चीख उठती है और उसके पिता गाड़ी रोक देते हैं, लेकिन ना उन्हें कुछ दिखता है ना ढूंढने पर कोई मिलता है। मगर हमें ऐसा जरूर फील होता है कि कोई छुपके से सच में ही उन पर नजर रख रहा हो। वो लोग फिर से कार स्टार्ट करते हैं एंड फाइनली घर जा पहुंचते हैं। जेनी से मुलाकात होती है जेम्स के असिस्टेंट ओल्गा की, जो अभी उसकी स्टेप मॉम भी है। जेनी को इस घर में बहुत सारे एंटीक चीज़ें दिखती हैं, स्टैचूज, पेंटिंग्स, ये सारे के सारे लेक ऑफ आइडल्स से जुड़े हैं। वही लेक जिसके सीक्रेट्स को जेम्स एक्सप्लोर करने की कोशिश कर रहे हैं। वो बिल्कुल ऑब्सेस्ड है इस लेक से, हर वक्त इसी के बारे में बात करते रहते हैं। इवन वो जेनी से भी प्रॉमिस करते हैं उसे कल सुबह लेक दिखाने ले जाएंगे, मगर वो वादा पूरा नहीं करते। नेक्स्ट डे जेनी नींद से जागने से पहले ही वो निकल जाते हैं अपने किसी काम से। जेनी को थोड़ा सा खराब लगता है, उसे बता के भी तो जा सकते थे ना। ओल्गा उसे ब्रेकफास्ट देती है, साथ में कुछ कैप्सूल्स भी, कहती है उसके पिता ने रेफर किया है। बेचारी जेनी और क्या करे, बिना सवाल के उन्हें खा लेती है और अकेले ही निकल पड़ती है घूमने।
कुछ दूर जाने पर उसे वो लेक दिखता है, एक बहुत ही खूबसूरत लेकिन उतना ही क्रीपी सा लेक। जेनी को तो गूज़ बम्स आ रहे थे। ऊपर से जब वो उस लेक के पास बैठी थी तो एक लड़की उससे टकरा जाती है। बेचारी ब्लाइंड है, इसीलिए उसे देख नहीं पाई। पता चलता है उसका नाम मलीला है और वो पास वाले घर में रहती है बाकी बच्चों के साथ। वो जेनी को रिक्वेस्ट करती है उसे उसके घर तक छोड़ देने के लिए। जेनी मना नहीं करती। उसे लगता है शायद ये लड़की अनाथ है, खो गई होगी, तो वो साथ जाती है उसके। कुछ देर बाद उसे सामने एक बहुत बड़ा बिल्डिंग दिखता है, यही मलीला का घर है। मगर वो लोग फ्रंट गेट से अंदर नहीं जाते। वहां दो नर्स बैठे थे। मलीला उनके नज़र में आना नहीं चाहती थी, तो वो बैक डोर से अंदर जाती है। अपने साथ रहने वाले बाकी बच्चों से भी इंट्रोड्यूस करवाती है। यहाँ ऑल टोटल 4 बच्चे थे। हम नोटिस करते हैं ये सारे बच्चे बहुत ही बीमार दिख रहे थे। उनका चेहरा कुछ ज़्यादा ही सफ़ेद था। एक्चुअली ये एक काइंड ऑफ हॉस्पिटल है, सभी को कोई ना कोई बीमारी है। किसी के आंखें नहीं है, किसी का हाथ नहीं है, तो किसी के पैर। वो लोग जेनी से मिलकर बहुत खुश हो गए थे। उसे अपने 5th member Peter से भी मिलवाने ले जाते हैं, मगर वो सामने नहीं आता, अंधेरे में खड़ा रहता है। जेनी को लेट हो रही थी, अब तक शायद उसके पिता भी लौट आए होंगे, तो वो और वेट नहीं करती, भागती है घर की तरफ। मगर जाते समय मलीला उसे बार बार सावधान करती है अडल्ट से बचकर रहने के लिए। वो लोग बुरे हैं, बहुत बुरे। जेनी छुपते छुपाते किसी तरह घर लौट आती है, मगर जेम्स तब भी नहीं लौटे। ओल्गा उसे इन्फॉर्म करती है कि वो आज लौटेंगी भी नहीं, उन्हें कुछ काम है। साथ में वो जेनी पर चिल्लाती भी है कि उसने इतना लेट किया। जेनी को उसका बर्ताव बहुत रूड लगता है। वो और कुछ नहीं कहती, चुपचाप जाके खाना खाती है, दवाई लेकर सो जाती है। रात में उसे एक अजीब सपना आता है। वो खुद को उस लेक के पानी में पाती है और उसके हाथ में था एक स्टैचू। अचानक उस स्टैचू से खून निकलने लगता है, उसके हाथ रंग जाते हैं, साथ में लेक का पानी भी। उसे ऐसा लगने लगता है कि कोई उसे पानी के अंदर खींच रहा है। जेनी चिल्लाने लगती है और इस सपने के दहशत से उसकी नींद टूट जाती है। वो सच में ही डर गई थी। एक अनजाना सा डर उसे अंदर ही अंदर जकड़ रहा था और बाहर से कोई इस घर की तरफ नजर रख रहा था। नेक्स्ट डे जेनी फिर से जाती है उस घर में उन बच्चों से मिलने, उनसे बात करती है, उन्हें स्टोरी सुनाती है। इसी दिन तो पीटर भी उससे मिलने आता है। मगर लौटते वक्त जेनी को किसी की रोने की आवाज़ सुनाई देती है। ऐसा लगता है कोई दर्द में हो। पूछने पर ये बच्चे कहते हैं यहाँ सभी बीमार हैं, तकलीफ तो होगी ही। जेनी और कुछ नहीं कहती, मगर उसके मन में एक अजीब सा खिंचाव फील होने लगता है और हमें कुछ विजन्स दिखाए जाते हैं जिससे हम समझ पाते हैं इस बिल्डिंग में किसी को चेन से बांध कर रखा जा रहा है। ये रोने की आवाज़ उसी की है।
उधर जेनी के साथ और एक हादसा होता है। वो जब लेक साइड से जा रही थी तो उसे पानी में कुछ दिखता है, मरमेड जैसा, मगर दूसरे ही पल में वो कहीं गायब हो चुकी थी। तभी वहां हमें जेम्स दिखता है। वो जंगल में कुछ कर रहे थे। जेनी को देखते ही ऐसा बिहेव करने लगते हैं जैसे वो उसी को ढूंढने आए हैं, मगर बात जरूर कुछ और थी जो वो नहीं बताते। अगले दिन वो जेनी को लेकर पास वाले शहर में जाते हैं और जाते वक्त उसे अपने रिसर्च के बारे में बताते हैं, उस लेक के बारे में। हमें पता चलता है जेम्स असल में ट्रास्कैन सिविलाइजेशन को स्टडी कर रहे हैं। उस ग्रुप के लोग बहुत ज्ञानी हुआ करते थे, उनका पास बहुत मिस्टीरियस ताकत थे। उनका मानना था इस लेक के पानी में हीलिंग प्रॉपर्टीज है जो किसी भी बीमारी को क्योर कर सकता है। इसीलिए उनमें से अगर कोई बीमार पड़ते थे तो उसका ब्रोंज स्टैचू बनाकर उस लेक में फेंक दिया जाता था, या फिर अगर किसी का कोई बॉडी पार्ट खराब होता था तो उसका रेप्लिका बनाया जाता था। और इसके बाद वो लोग कुछ रिचुअल्स परफॉर्म करते थे जिससे बीमार आदमी ठीक हो जाता था। जेम्स पिछले 20 सालों से यही रिचुअल पता करने की कोशिश कर रहे हैं। उन्हें जानना है इस बात में सच्चाई कितनी है। बातों बातों में वो लोग मार्केट तक पहुंच चुके थे, जहां डॉक्टर ब्रुक एक एंटीक शॉप में एंटर करते हैं। दुकानदार को कुछ बनाने का ऑर्डर देते हैं और साथ में ढेर सारा पैसा भी। और ये काम पूरा होते ही उन्हें अचानक घर जाने की जल्दी लग जाती है, ऐसे वो जेनी को घुमाने नहीं, बस इसी काम से आए थे। जेनी को अपने पिता का बर्ताव बहुत अजीब लग रहा था। वो कितना कोल्ड बिहेव कर रहे थे, ना वो जेनी को टाइम दे रहे थे, ना उसे ठीक से बात कर रहे थे। तो उसका यहाँ पर आने का फायदा क्या हुआ? जेम्स उसके किसी भी बातों का जवाब नहीं देते, ऐसे उन्हें कुछ परवाह ही नहीं। उसे रात जेनी को कुछ बहुत अजीब एक्सपीरियंस होता है। उसे अचानक अपने कपड़ों पर खून दिखने लगता है और जब वो उसे हटाकर देखती है तो उसकी आंखें फटी की फटी रह जाती है, क्योंकि वो देखती है उसके पेट के साइड से फ्लैश गायब है, जैसे किसी ने नोच लिया हो। जेनी बहुत डर जाती है, झट से उठकर लाइट जलाती है और रोशनी में जब वो चेक करती है तो देखती है सब कुछ ठीक है। वो कुछ समझ नहीं पाती, क्या वो खुली आंखों से सपना देख रही थी। उसी दिन जेनी को ओल्गा और जेम्स के बीच कुछ बातचीत सुनाई देती है। वो लोग बहुत परेशान साउंड कर रहे थे, पता नहीं क्या हुआ था। अगले दिन जेनी की नींद टूटती है हॉस्पिटल में। जेम्स बताते हैं उसके एड्रेनल ग्लैंड में इन्फेक्शन हुआ था, कल रात वो बेहोश हो गई थी, उसका एक छोटा सा ऑपरेशन करना पड़ा। जेनी बहुत वीक फील कर रही थी। जेम्स और ओल्गा उसका टेक केयर करते हैं। इवन उसके रिकवरी के बाद जेम्स उसे उसके माँ की ग्रेव भी दिखाने ले जाते हैं, मगर उसका एटीट्यूड साबित कर रहा था वो खुद इन सारे चीज़ों से अपनी बेटी से बहुत ही ज़्यादा डिटैच्ड है। उन्हें ना कैथरीन के प्रति कोई लगाव है ना जेनी के प्रति। ग्रेवयार्ड से लौटते वक्त जेम्स फिर से उस एंटीक शॉप में रुकते हैं और वो दुकानदार उसे कुछ देता है लाल कपड़ों में लपेट के, जिसे वो बहुत सावधानी से अपने पास रख लेते हैं। इसके बाद जेनी को घर छोड़ते हैं और खुद जाते हैं उस लेक के पास। हम देखते हैं वो चीज़ असल में एक ब्रोंज किडनी है। जेम्स उसे हाथ में लेकर कुछ बहुत ही अजीब रिचुअल करते हैं और फिर उसे फेंक देते हैं लेक के पानी में।
उस दिन जेनी फिर से जाती है उन बच्चों से मिलने। एक्चुअली यहाँ उसके पिता तो उसे वक्त देते नहीं। जेनी पूरा दिन बोर हो जाती है, सिर्फ उन बच्चों से मिलकर ही उसे खुशी मिलती है। मगर इस दिन वो बच्चे भी कुछ अजीब बिहेव कर रहे थे। उन्हें जेनी को कुछ दिखाना था, जिसके लिए वो उसे रात तक रुकने के लिए कहते हैं। और रात होते ही पीटर उसे ले जाता है ऊपर। जेनी को एक बंद कमरा दिखता है। वहां दीवार पे बहुत सारे स्क्रैचेस के निशान थे और अंदर से किसी के रोने की आवाज आ रही थी। मगर पीटर जेनी को वहां जाने नहीं देता, ले जाता है एक दूसरे कमरे में, जहां जेनी को दीवार पे कुछ स्केचेस दिखता है। एक सर्कल के आसपास कुछ बच्चे खड़े हैं और कुछ ही दूरी पर खड़ी है एक और लड़की माया, मगर वो जिंदा नहीं है। जेनी इसका मतलब समझ नहीं पाती, तो सभी बच्चे उसे ले जाते हैं लेक के पास। रात के अंधेरे में ये लेक और ज्यादा भयानक दिख रहा था, मगर इसके बाद जो होता है उससे जेनी का होश ही उड़ जाता है। पीटर पानी में अपना हाथ रख के किसी जादुई ताकत से इस लेक के स्पिरिट्स को समन करता है। जेनी को अपने आंखों के सामने वो तीन स्पिरिट्स दिखते हैं। ये बच्चे कहते हैं वो स्पिरिट्स नाराज हैं क्योंकि किसी ने उनके स्टैचूज को चुरा लिया है। जेनी को पता है ये कौन हो सकता है, उसके पिता। उनके पास ही जेनी इन स्टैचूज की तस्वीर देखी थी, वो जरूर उनके स्टडी में होंगे, लेकिन वहां तो दरवाजे पर हमेशा ताला लगा होता है, वो अंदर कैसे जाए। उस रात जेनी को और एक भयानक सपना आता है। उसे अपनी ही लाश दिखती है जिसके पास बैठी थी एक स्पिरिट। जेनी को डर लग रहा था कहीं ये कोई वार्निंग तो नहीं, उसे वो स्टैचूज वापस करनी ही होगी। उधर जेम्स का बर्ताव भी बहुत वियर्ड हो रहा था। वो जेनी पर छुपके से नजर रख रहे थे, मगर जैसे ही जेनी उन स्टैचूज के बारे में पूछती है वो इग्नोर कर जाते हैं। जेनी को कुछ समझ नहीं आता। एक बार तो वो चाबी चुराने की भी कोशिश करती है मगर सक्सेसफुल नहीं हो पाती। फाइनली पीटर उसे आइडिया देता है। उसे पता है जेम्स के स्टडी में कैसे एंटर करना है चाबी के बिना। उस दिन जैसे जेम्स और ओल्गा घर से निकल जाते हैं, जेनी पीटर का प्लान अप्लाई करती है। उसने कहा था इस घर के सीढ़ियों के नीचे एक हिडन पैसेजवे है जिसके जरिए इस घर के दूसरे विंग में पहुंचा जा सकता है। जेनी उसी रास्ते से आगे बढ़ती है और उसे स्टडी मिल जाता है। इस वाले साइड पर कोई ताला जो नहीं था। कुछ देर ढूंढने पर उसे वो स्टैचूज भी मिल जाते हैं। जेनी जल्दी से उन्हें अपने बैग में भरती है और वापस आने लगती है, लेकिन तभी उसे सुनाई देती है टीवी का आवाज, जिसे वो फॉलो करती है। एक रूम तक जा पहुंचती है, अंदर कोई कार्टून देख रहा था, मगर कौन है वो ये पता नहीं कर पाती क्योंकि जेनी को तभी बाहर गाड़ी की आवाज सुनाई देती है। उसे लगता है जेम्स और ओल्गा वापस आ गए होंगे, तो वो भागती है बाहर की तरफ, मगर ये तो असल में कुछ डिलीवरर्स आए हुए थे कार्डबोर्ड बॉक्स में। इनमें सर्जरी के सामान थे, लेकिन ये सब जेम्स के किस काम के, वो तो अभी और प्रैक्टिस भी नहीं करते।
जेनी इस तरफ ध्यान नहीं देती। वो स्टैचूज को लेकर ऑर्फनेज में जाती है और पीटर के कहने पर उन्हें लेक में वापस कर देती है। तब तक शाम हो चुकी थी। जेनी जल्दी से घर लौटकर सो जाती है, किसी को कुछ शक भी नहीं होता। नेक्स्ट मॉर्निंग फिर से घर में वो अकेली थी, तो इस बार वो और अपनी क्यूरियोसिटी होल्ड नहीं कर पाती। फिर से जाती है दूसरे विंग के उस कमरे में और देखती है वहां बिस्तर पर एक लड़की लेटी है जो कुछ वियर्ड है। देखने से तो वो जेनी से बड़ी ही लग रही थी, मगर उसका बर्ताव बच्चों जैसा था। वो कहती है ये उसका घर है और यहाँ वो अपने पेरेंट्स के साथ रहती है। जेनी कुछ समझ नहीं पाती कौन है ये लड़की और उसके पेरेंट्स कौन है। तभी कमरे में एंटर करते हैं जेम्स और ओल्गा और खुल जाता है इस फिल्म का पहला राज। जेनी को पता चलता है उसके पीठ पीछे कितनी बड़ी कंस्पिरेसी चल रही है। पता चलता है इस लड़की का नाम है माया, जेम्स और ओल्गा की लव चाइल्ड। उसका जन्म जेनी से 4 साल पहले हुआ है, बट अनफॉर्चुनेटली वो नॉर्मल नहीं है। उसे एक बीमारी है जिससे उसके सारे ऑर्गन्स एक एक करके पत्थर में बदल रहे हैं। इसका बस एक ही क्योर हो सकता है, ट्रांसप्लांटेशन। बीमारी डायग्नोस होने के साथ साथ उस पार्ट को बदलना होगा, मगर इसके लिए परफेक्ट मैच की ज़रूरत है, ऐसी डोनर की ज़रूरत है जो जेनेटिकली कंपैटिबल हो। इसीलिए जेम्स ने एक प्लान बनाया। उसने कैथरीन को अपने प्यार के जाल में फंसाकर उसे प्रेग्नेंट कर दिया, उससे बच्चा पैदा किया, क्योंकि उसे पता था माया को जेनी की ज़रूरत एक दिन ज़रूर पड़ेगी। पिछले 20 सालों से जेम्स और ओल्गा अपने बेटे के ट्रीटमेंट में अपना सब कुछ लुटा रहे हैं। इवन इसीलिए जेम्स इस लेक के बारे में स्टडी कर रहा जिससे वो माया को ठीक कर पाए, मगर अभी तक उसे वो प्रॉपर तरीका नहीं पता चला। तो जब माया की किडनी पत्थर में बदलने लगी, जेम्स ने जेनी को घर बुला लिया और उसके एड्रेनल ग्लैंड ऑपरेशन के नाम पे उसकी किडनी चुरा ली। जेनी को सब कुछ समझ आ गया था। इवन उसे वो हॉस्पिटल चैम्बर और ऑपरेशन थिएटर भी दिखता है। जेम्स यहीं पर छुप कर ऑपरेशन करता है। इसीलिए जेम्स उसके हेल्थ को लेकर इतना सीरियस है, क्योंकि जेनी तो उसके लिए बस एक पोल्ट्री प्रोडक्ट है, बलि का बकरा है वो। डर से उसके हाथ पैर कांपने लगे थे। वो भागने की कोशिश करती है, मगर जेम्स उसे पकड़ लेते हैं और सेडेटिव्स देकर बेहोश कर देते हैं। आज ही उसका आखिरी दिन होने वाला है। ये लोग उसके शरीर से सारे ऑर्गन्स निकाल लेंगे। जेम्स उसके हाथ पैर बांध देते हैं और फिर उसके बाद जाते हैं माया को रेडी करने। इसी बीच पीटर आता है जेनी से मिलने, कैसे पता नहीं। वो कहता है लेक में जाने के लिए, वहां पानी के नीचे उसे 6 ब्रोंज ऑर्गन्स मिलेंगे। उन्हें लेके जेनी को ऑर्फनेज के उस बंद कमरे में जाना होगा। वहां उसके लिए एक सरप्राइज वेट कर रहा है। जेनी वहीं करती है, किसी तरह खुद को आज़ाद करती है और भागती है लेक की तरफ, मगर जाने से पहले पुलिस को कॉल करके इन्फॉर्म करना नहीं भूलती। उधर जेम्स को भी तब तक खाली कमरा दिख चुका था, तो वो भी भागता है उसे ढूंढने। जब तक उसे जेनी दिखती है तब तक वो पानी के नीचे जा चुकी थी।
वहां उसे एक एक करके 6 ब्रोंज पीसेस मिल चुके थे, मगर जेम्स उसे बाहर लाने नहीं दे रहे थे। इस वक्त भी पीटर जेनी की हेल्प करता है। वो लेक स्पिरिट को बुला के भेज देता है जेम्स के पीछे, जिससे वो जेनी को छोड़ने पे मजबूर हो जाए, मगर होता उससे कुछ ज्यादा ही। ये लेक स्पिरिट जेम्स से पहले से ही खफा थे। इस बार मौका पाकर वो उसे अपने ऑक्टोपस जैसे टेंटिकल्स में ऐसे जकड़ते हैं कि जेम्स की मौत हो जाती है। जेनी सारे ऑर्गन्स को लेकर बाहर आ जाती है और उधर माया के शरीर से खून निकलने लगता है। ऐसा लग रहा था जैसे ये ऑर्गन्स उसके ही शरीर से निकाला गया है। ओल्गा उसे संभालने की कोशिश तो करती है मगर कुछ कर नहीं पाती, बस हेल्पलेसली उसे मरते हुए देखती है। इधर जेनी जब पहुंचती है ऑर्फनेज के उस बंद कमरे में, वहां उसे एक औरत दिखती है जिसे बिस्तर से बांध कर रखा गया था। ये और कोई नहीं, जेनी की माँ कैथरीन थी। हाँ, वो जिंदा है। यहाँ खुलता है इस फिल्म का सेकंड राज। पता चलता है जेनी अपनी माँ की इकलौती बेटी नहीं है, उसके और 5 सिबलिंग्स थे जिनका जन्म उसके बाद हुआ था। जेम्स ने जेनी को उसके नानी के साथ भेज दिया, झूठ कहा कि कैथरीन की मौत हो चुकी है और इसके बाद शुरू हुआ उनका असली खेल। उसने कैथरीन को कैद करके बार बार उसका रेप किया और बच्चे पैदा करने पर मजबूर किया। वो बच्चे पीटर, मलीला, बिल, वो सब जेनी के भाई बहन थे जिन्हें जेम्स ने छुपाकर जिंदा रखा, सिर्फ और सिर्फ उनके ऑर्गन्स को यूज करने के लिए। इनिशियली जेम्स ने उस लेक पर भरोसा रखा। माया के जो जो पार्ट्स पत्थर बन रहे थे उनका ब्रोंज रेप्लिकास बनाकर लेक में फेंके, मगर इससे कुछ काम नहीं बना। तो फाइनली इन बच्चों से वो ऑर्गन्स हार्वेस्ट करने लगे। एक को जिंदा रखने के लिए उस पागल ने 5 बच्चों की जान ले ली। हाँ, ये बच्चे मर चुके हैं। जेनी के यहाँ आने के बाद से ही वो उस पर नजर रख रहे थे क्योंकि उन्हें पता था उन्हें एक दूसरे की मदद चाहिए। इन बच्चों ने उसे जेम्स के हाथ से बचा लिया और जेनी ने उन्हें ये रेप्लिकास ला कर दिया। इससे उन्हें उनकी लाइफ तो वापस नहीं मिली, मगर उनका बदला जरूर पूरा हो गया। उनके स्पिरिट्स को आज़ादी मिल गई। उधर तब तक घर में पुलिस पहुंच चुकी थी। वो लोग ओल्गा को अरेस्ट कर लेते हैं। अभी जेनी को और कोई खतरा नहीं, ना उसके माँ को है। अभी वो लोग आज़ाद हैं अपनी ज़िंदगी अपने मर्जी से जीने के लिए। The end. दोस्तों, मुझे ये फिल्म अच्छी भी लगी और बुरी भी, क्योंकि इस फिल्म की जो कंसेप्ट है ऑर्गन्स हार्वेस्टिंग, वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है नो डाउट, बट बीच में इस लेक को घुसाने की क्या ज़रूरत थी, सिर्फ एक सुपरनैचुरल टच देने के लिए। इवन टाइटल भी लेक के नाम से दे दिया, जबकि इस फिल्म में लेक का कोई कैरेक्टर ही नहीं है एज सच। मुझे बस यही बातें समझ नहीं आई, बाकी मेन प्लॉट अच्छी है। आपका क्या ख्याल है? Write down in the comment section. आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। Thank you so much for watching this video. बहुत जल्द मिलते हैं किसी और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, टाटा।